नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं जिन जिन छात्रों ने जिस जिस शिफ्ट में ये री एग्जाम दिया है, तो किस शिफ्ट में कौन-कौन से प्रश्नों पर आपत्ति दर्ज होगी, ठीक है। और आपको मैं हर शिफ्ट का पूरे का पूरा डेटा दिखाने वाला हूं, जिससे आप आसानी से ऑब्जेक्शन कर सकें, ठीक है दोस्तों। और देखिए, ऑब्जेक्शन करने में कोई भी चूक ना करे, जितना अधिक ऑब्जेक्शन होगा उतना ही ज्यादा फायदा आपकी शिफ्ट के छात्रों को होगा, ठीक है। क्योंकि जिन प्रश्नों पर अधिक ऑब्जेक्शन होता है upsssc की नज़र उस पर जाती है और आपको पूरे अंक भी वो दे सकता है। तो किस शिफ्ट में कौन-कौन से ऐसे प्रश्न हैं जिन पर आपत्ति दर्ज हो सकती है, तो ये पूरा डेटा मैं आपको बताने वाला हूं। और जिन छात्रों ने ये एग्जाम दिया है उनके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए भैया वीडियो पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें, अन्यथा आपको पछताना पड़ेगा। तो देखिए, सीधा मुद्दे की बात करता हूं दोस्तों। सबसे पहले बात कर लेता हूं 26 जून की पहली शिफ्ट, इसमें किन-किन प्रश्नों पर आपत्ति दर्ज होगी। देखिए, पहला प्रश्न आपके सामने है ये, ये आपका ब्लिट्ज वाला कोई प्रश्न है। देखिए, ये डेटा मुझे छात्रों ने भेजा है और इसी के आधार पर मैंने इन प्रश्नों को इकट्ठा किया है और आपके सामने पेश कर रहा हूं, जिससे आपको पूरा फायदा मिल जाए आपत्ति दर्ज करने में। तो 26 की पहली शिफ्ट वाला पहला प्रश्न है ब्लिट्ज वाला प्रश्न। दूसरा है आकृति सन्निहित, ठीक है, इसमें दो से ज्यादा सही है। तीसरा प्रश्न है सरकार की नीति से महिलाओं को काफी फायदा हुआ है, ये वाला। चौथा ब्लैक विडो स्पाइडर, दो विकल्प सही है। पांचवा प्रश्न है काव्य भाषा ब्रज नहीं है, इसमें भारतेंदु हरिश्चंद्र होगा। छठा प्रश्न है जीरोफाइट एंड हाइड्रोफाइट। सातवां है कायांतरित चट्टान में तीन सही है। और आठवां दोस्तों प्रश्न है सीखना एक सतत प्रक्रिया है, तर्क वन सही है। तो कुल मिलाकर 26 की जो पहली शिफ्ट है इसमें आठ प्रश्न हैं जिन पर आप आपत्ति दर्ज करा सकते हैं, ठीक है। इनके अलावा कुछ और भी रह गया हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। बाकी फिलहाल जितना भी मैंने अब तक विश्लेषण किया है 26 की पहली शिफ्ट का, तो ये आठ ही प्रश्न हैं जिन पर आपत्ति दर्ज हो सकती है, आपत्ति के लायक हैं, ठीक है।
दोस्तों आपसे मैं बता दूं एक बात और, जितनी ज़्यादा आप आपत्ति दर्ज करोगे उतना ही आपको अधिक फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले वन दरोगा भर्ती की रिवाइज्ड आंसर की यूपी ट्रिपल एस सी ने जारी करी थी। तो उस रिवाइज्ड आंसर की में एक बहुत ही बड़ी बात देखी गई थी कि आठ प्रश्नों पर पूरे नंबर छात्रों को दे दिए गए थे, फुल मार्क्स दे दिए गए थे, और बाकी दो तीन प्रश्न ऐसे थे, तीन या चार, जिनके आंसर बदले थे। ठीक है, तो बहुत बड़ी बात है। देखिए वहां फुल मार्क्स मिलना ये बड़ी बात नहीं है, क्योंकि वहां सभी को मिल जाएगा, लेकिन यहाँ एग्जाम हुआ है चार शिफ्ट में, तो यहाँ भैया फुल मार्क्स मिलना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आपको दूसरी शिफ्ट से भी कंपेयर करना है। ठीक है, इसलिए जितने भी छात्र छब्बीस फर्स्ट वाले हैं वो इन आठ के आठ प्रश्नों पर अधिक से अधिक आपत्ति दर्ज कराएं। दोस्तों अब बात कर लेता हूं छब्बीस की सेकंड शिफ्ट की। देखिए छब्बीस सेकंड शिफ्ट में ये आपके सामने कुल नौ प्रश्न हैं, और पहला जो प्रश्न है आपका वो है प्रोडक्ट वाला प्रश्न है कोई, दूसरा है एंटासिड वाला, तीसरा है ईस्ट इंडिया कंपनी वाला, चौथा है एयरपोर्ट वाला। देखिए जिन्होंने छब्बीस सेकंड शिफ्ट दी है वो बहुत आराम से इस बात को समझ जाएंगे कि प्रोडक्ट वाला कौन सा प्रश्न है या एयरपोर्ट वाला कौन सा प्रश्न है। ठीक है, पांचवा दोस्तों प्रश्न है जिग्नेश वाला, छठा है आपका साल्ट लेक वाला, सातवां है एलसीएम वाला, आठवां है ट्रेन वाला, और नौवां आपका है भ्रष्टाचार वाला। तो कुल मिलाकर आपके नौ प्रश्न हैं जिन पर छब्बीस सेकंड शिफ्ट में छात्र आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। ठीक है, नौ के अलावा कोई और प्रश्न भी हो तो आप उस पर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। फिर से मैं यही कहूंगा कि अधिक से अधिक आपत्ति दर्ज करें अगर आप चाहते हैं कि आपकी शिफ्ट में आपके नंबर बढ़ें, आपकी शिफ्ट वाले छात्रों को पूरा फायदा मिले, इसलिए अधिक से अधिक प्रश्नों पर आपत्ति दर्ज कराइए। ठीक है, तो जो छब्बीस सेकंड वाले हैं उन्होंने मुझे नौ प्रश्न ये भेजे हैं डेटा, और इन नौ प्रश्नों पर आप जो है आराम से आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। और आपत्ति दर्ज कराना दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, आराम से आपको पंजीकरण संख्या डालना है, उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है और जो है आपत्ति का जो है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं सत्ताईस जून की पहली शिफ्ट की। इसमें किन किन प्रश्नों पर आपत्ति होगी। देखिए पहला प्रश्न आपके सामने है फहद होगा, लेकिन आयोग ने गौतम दिया है जो गलत है। ठीक है ना, सत्ताईस फर्स्ट वाले वो आराम से इस बात को समझ जाएंगे कि फहद वाला प्रश्न है। ठीक है, दूसरा आपका है एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन, एक सौ चार, एक सौ पाँच, एक सौ छः मंजिल वाला है, उसमें आयोग ने उत्तर एक सौ छः दिया है जो कि गलत है, उसका सही उत्तर मिल नहीं, नहीं रहा है, उसका सही उत्तर आंकड़े अपर्याप्त होगा।
देखिए अगला प्रश्न आपके सामने है, एक पूरा प्रश्न गलत है रक्त संबंध वाला, जिसमें आठ लोग हैं, तीन पीढ़ियां हैं, आयोग ने उसका उत्तर एन माना है लेकिन वह नहीं बन ही नहीं रहा है। चौथा दोस्तों प्रश्न है आकृति वाले के दो विकल्प सही हैं, दोनों में वह आकृति मिल रही है, ठीक है, इस पर आपको मिल सकते हैं पूरे मार्क्स। दोस्तों अगला है मृणालिनी साराभाई कथकली तथा भारतनाट्यम दोनों की डांसर थी, ठीक है। सत्ताईस फर्स्ट में दोस्तों आपके कुछ और प्रश्न भी हैं, जैसे फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट हिंदी में भारत का जिक्र तक नहीं है, उस हिसाब से आईएमएफ होगा, ठीक है। दोस्तों अगला प्रश्न है उद्योग वाला, रीजनिंग तर्क वाला हो गया। अगला है मनगढ़ंत वाला, स्त्रीलिंग होना चाहिए, उभयलिंग हिंदी में होता नहीं है। अगला है अनुनासिक वाला, दोनों ऑप्शन सही हैं, पंचमाक्षर भी अनुनासिक होगा। तो सत्ताईस फर्स्ट की दोस्तों बात करें तो एक दो तीन, दोस्तों ये आपका हो गया पाँच और छः सात और आठ और एक नौ, तो सत्ताईस फर्स्ट में भी आपके नौ प्रश्न जिस पर आप आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। दोस्तों ये हो गया आपका तीन शिफ्ट का डाटा। और रही बात सत्ताईस सेकंड की, तो सत्ताईस सेकंड का अभी मेरे पास रिकॉर्ड नहीं है, जैसे ही रिकॉर्ड आएगा तुरंत आपके सामने मैं पूरा विश्लेषण कर दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ छब्बीस की पहली और आपका छब्बीस की दूसरी और सत्ताईस की पहली, इन तीन शिफ्ट के आपको सारे प्रश्न मिल गए होंगे। अगर मैं इन तीन शिफ्ट के सभी प्रश्नों को जोड़कर बताऊं तो कुल आपका बैठ रहा है nine plus eight plus nine, ठीक है। तो कुल आपके छब्बीस प्रश्न हैं इन तीन शिफ्ट को मिलाकर, जिन पर UPSSSC ने आंसर गलत दिया हुआ है या आप आपत्ति दर्ज करा सकते हैं, ठीक है। और देखिए आपको मैंने बताया भी था कि कम से कम कम से कम सात से आठ प्रश्न ऐसे होंगे हर शिफ्ट में जिन पर आपत्ति दर्ज हो सकती होगी, और बिल्कुल वही बात निकली, छात्रों ने भी वही रिकॉर्ड मुझे ये भेजा है, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया आज का वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।